Hello my lovely students, hello मेरे प्यारे बच्चा लोग, कैसे हो आप सब लोग? आई होप बहुत ही बढ़िया हो और हेल्थ वाइज एकदम सुपर्ब हो, क्योंकि ज़रूरी है। एंड हेल्थ का मतलब मेरा फिजिकल हेल्थ से नहीं, आपके मेंटल वेलबींग से भी है कि आप सिर्फ फिजिकली फिट नहीं, आपका brain भी सुपर अमेजिंग तरीके से दौड़े जब ज़रूरत है। आप ब्लैंक फील ना करें, आप बहुत ज़्यादा एंग्शियस, परेशान या डिप्रेस्ड फील ना करें, क्योंकि जितना ये ज़रूरी है उतना ही इसका सही होना भी बहुत ज़रूरी है। तो आज इस सेशन में हम देखेंगे कि कौन से ऐसे ब्रेन रूल्स हैं, कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अपनी लाइफ में अडेप्ट कर लेनी चाहिए, जिससे आपका Concentration भी 3x तक बढ़ेगा एंड डेफिनेटली आप चीज़ों को जल्दी ग्रास्प कर पाएंगे, समझ पाएंगे, क्विक तरीके से डिसीजन ले पाएंगे। तो चलिए इस सेशन में मेरे साथ बने रहिए, अगले 15 से 20 मिनट में मैं इसे समझाऊंगी। मैं हूं अनुभा गौर, आप सबकी chemistry master teacher at Vedantu. तो अगर आपको ये सेशन चाहिए था, आपको भी ये जानना था, तो प्लीज़ अप्रिशिएट दिस. इस सेशन को जल्दी से लाइक कर दीजिए और सारे उन दोस्तों को भेज दीजिए जिनको लगता है कि भाई हाँ मुझे इनकी ज़रूरत नहीं है, बट आपको कहीं ना कहीं पता है कि हाँ भाई तुझे ज़रूरत है, ठीक है, तू मान ना मान तुझे ज़रूरत है, थोड़ा शार्प कर लो इसको, है ना। सबको भेज दो, शेयर कर दो सारे दोस्तों को, सारे जिनके बारे में आप थोड़ी बहुत परवाह करते हो। एंड अगर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल पे आपको सारा 9 10 का एकेडमिक कंटेंट ही नहीं, बाकी इन जनरल भी बहुत सारा कंटेंट जो आपके पूरे होलिस्टिक डेवलपमेंट में आपकी हेल्प करेगा वो ज़रूर मिलेगा, ठीक है। तो यस करेंगे तो इस जर्नी में मेरे साथ आगे बढ़ते हैं। Yes students, all right then. तो जैसा मैंने सेशन स्टार्ट भी किया था कि जब हमें चोट लगती है, जब हम बीमार होते हैं, तो सबको दिखाई देता है, सबको समझ आता है, है ना। हमें फीवर होता है, हम अपनी बॉडी के टेम्परेचर को चेक कर सकते हैं। हमें चोट लगती है, हमें ब्रूस हो जाता है, हमें ब्लड आने लगता है, राइट। सबको दिखता है, हम डॉक्टर के पास भी जाते हैं और उसको ठीक कराते हैं। लेकिन जब मेंटल वेलबींग की बात आए, आज का टाइम ऐसा हो गया है बच्चों, आप सबको बहुत अच्छे से पता है और शायद पता लग भी जाएगा धीरे धीरे when you will be in your twenties, you know late twenties, कि world is not that great, it is harsh, है ना। और इसमें सर्वाइव करने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, है ना। तो इस वक्त पे ऐसा बहुत बार लगेगा that you are not feeling well, and I am talking about mentally, है ना, कि बहुत ज़्यादा एंग्शियस लग रहा है, लाइफ में चीज़ें ढंग से संभल नहीं रही है, करियर में जितना अच्छा कर सकते थे उतना नहीं कर पा रहे हैं, है ना, लाइफ में जितना अच्छा कर पा रहे थे अपने बेस्ट पोटेंशियल पे नहीं पहुंच पा रहे।
तो अपने दिमाग को शांत रखना बहुत ज़रूरी है, उसको सही ढंग से यूज़ करना। और ऐसा हो कि आपके पास एक सिचुएशन हो, आपको अगले 10 सेकंड में एक फ़ैसला लेना हो और आप नहीं ले पा रहे हो और उससे कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो ये बहुत भारी पड़ सकता है, राइट? तो आज हम जानेंगे कि अपने मेंटल वेलबींग पे कैसे ध्यान रखो, अपनी Concentration पावर को कैसे बढ़ाओ, क्योंकि जब Concentration बढ़ जाएगी बच्चों तो आप किसी काम को जल्दी से कर पाएंगे। हो सकता है जो काम पहले 3 घंटे में हो रहा था आप उसको 1.5 घंटे में निपटा पाएँ, है ना? तो ये ज़रूरी है और वो तभी होगा जब हम अपने दिमाग को शांत रखेंगे, कूल रहेंगे। बट कैसे, कैसे इसकी कैपेसिटी को और बढ़ाएं? हमें पता है हो सकता है, हमें पता है हम काबिल हैं, लेकिन उस काबिलियत तक पहुंचे कैसे, वो जानते हैं आज, है ना? तो सबसे पहली बात जो मैं आपको बोलना चाहती हूँ is practice deep listening. And what do I mean by deep listening? है ना, एक बहुत ही फेमस कोट मैंने पढ़ा था that we listen to reply, we don't listen to understand. कितने लोग इस बात से अग्री करते हैं? We listen to reply, we don't listen to understand, है ना? जब भी कोई हमें कुछ बात कर रहा होता है या किसी से आर्ग्यूमेंट भी हो रही होती है, हमारा नेक्स्ट रिस्पॉन्स ही ये होता है, कोई इंसान अपनी बात पूरी करे ना करे, इस बात का मैं क्या जवाब दे सकता हूँ, इस बात का मैं क्या जवाब दे सकती हूँ, मैं कैसे काउंटर आर्ग्यूमेंट कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, और उसमें मैं कैसे जीत सकता हूँ या जीत सकती हूँ। बट क्या आप सोचो, क्या ये एक अच्छा चीज़ है, मतलब क्या ये अच्छी चीज़ है, क्या इससे आपको फ़ायदा मिलेगा? आप सोचो, बिल्कुल नहीं बच्चों, क्योंकि जितना आप शांत मन से सुनने की कोशिश करते हैं ना, आपको समझ आता है, आपको समझ आता है कि दूसरा इंसान कहना क्या चाहता है। आपको समझ आता है कि कोई इंसान आपसे बात कर रहा है, कोई अच्छे आइडियाज़ देने की कोशिश कर रहा है, बट आपका दिमाग ही ब्लॉक्ड है। आपका दिमाग ये सोच रहा है कि नहीं नहीं मैं ही सही है, उसको कुछ नहीं आता, और आप काउंटर आर्ग्यूमेंट देने लग गए, तो आप कभी नहीं सीखेंगे, ठीक है? तो कोशिश करिए, कभी आपके मन में ऐसे आ भी रहा है, अ, अ, जवाब दे दूं, तो थोड़ा सा पॉज, ठीक है, let the other person complete कि वो कहना क्या चाहता है या चाहती है, ठीक है? क्योंकि जब आप ऐसा करने देंगे ना तो आपको रियलाइज होगा, अरे कितनी सही बात बता दी उसने, कितने मज़े की बात बता दी, कितने पते की बात बता दी। कभी-कभी डेफिनेटली गलत भी हो सकता है, बट आपको ऐसे बहुत सारे अच्छे आइडियाज़ भी आ सकते हैं लाइफ में। आपका दिमाग और ज़्यादा खुलेगा क्योंकि आप अडेप्टिव हो गए हैं, है ना? आपने अपने नेचर को, अपने दिमाग को अडेप्टिव लर्निंग के लिए तैयार कर लिया है कि हम सीखने की कोशिश कर रहे हैं दूसरे इंसान से। और जब आप ऐसा करेंगे, अच्छे से सुन पाएंगे, you will definitely do great in your life, ठीक है? झगड़े वगड़े भी कम होंगे और आपको बहुत सारे अच्छे आइडियाज़ भी आएंगे और आपका दिमाग भी और ज़्यादा खुलेगा, ठीक है? तो practice this in your life. I know बहुत मुश्किल है कुछ लोगों के लिए, बट कोशिश करिएगा, ज़रूर हो सकता है ऐसा, डेफिनेटली हो सकता है।
दूसरी बात है स्पेंड टाइम विद अदर्स। आजकल का टाइम ये हो गया है, समटाइम्स मुझे लगता है मैं भी ये कंप्लेन करती हूँ कि I don't have that many friends, है ना। और जब भी टाइम लगता है, उसका रीज़न क्या है बच्चों, जब भी टाइम लगा कुछ ना कुछ फ़ोन में देख लेना, है ना, सोशल मीडिया पे स्क्रॉल कर लेना, चाहे वो यूट्यूब हो चाहे वो इंस्टाग्राम हो, कोई सीरीज़ देख लेना, कोई मूवी देख लेना। हमने अपनी ऐसी हैबिट बना ली है कि हम बस हर टाइम कंटेंट क्या करते रहते हैं, कंज्यूम करते रहते हैं, हर टाइम कंटेंट कंज्यूम करते रहते हैं। But trust me, this is not good for your brain. आप अपने दिमाग को कमज़ोर बना रहे हैं, आप लेथार्जिक होते चले जाएंगे, आपके ब्रेन की capacity to adapt things decrease करनी शुरू हो जाएगी, क्योंकि उसकी वजह से क्या होता है, आपका, आप ना थोड़े एंग्शियस होने लगते हो कि भाई ये चल रहा है, वो चल रहा है, पूरा टाइम आपने किसी न किसी एक्टिविटी में अपने आप को घुसाया हुआ है, आपने शांत मन से कुछ सोचने की कोशिश नहीं की, आपने इंट्रोस्पेक्ट करने की कोशिश ही नहीं की कि भाई जो मैंने सुना उसका मतलब क्या है, है ना, उससे मैं क्या सीख सकता हूँ या सीख सकती हूँ। तो ये अननेसेसरी कंटेंट लेना will not help you, trust me on this, ठीक है। वो क्या करेगा, डेफिनेटली धीरे धीरे ना आपकी memory खराब होती और चली जाएगी। आपने कभी देखा है आप चीज़ों को याद करने की कोशिश करते हो, आपको याद ही नहीं आता, आप वर्ड ढूंढते हो कुछ बोलने के लिए, वो आपको याद ही नहीं आते। ये किसका सिम्टम्स है कि आप थोड़ा स्ट्रेस्ड हो, आप थोड़े एंग्शियस हो, आप कुछ ज़्यादा ही you know अपने स्मार्टफोन्स के साथ इन्वॉल्व हो। तो उससे ब्रेक लीजिए, असलियत में दोस्त बनाइए। I know सारे दोस्त अच्छे साबित नहीं हो सकते और कभी-कभी आपको लगता है कि यार ये दोस्त तो ऐसे निकले, बट इससे भी आप सीखोगे। आप लोगों से जितना सीखोगे ना, वो लर्निंग आपको कहीं नहीं मिलेगी। आप अपने आप से, अपने एक्सपीरियंस से, लोगों से, लोगों के एक्सपीरियंस से सबसे ज़्यादा सीखते हो लाइफ में, और तब आपके पास टेंडेंसी ज़्यादा अच्छा करने की बहुत बढ़ जाती है, ठीक है। आपका दिमाग क्योंकि ओपन है, आपने उसको क्लोज नहीं किया हुआ है, ठीक है। तो अगर इन सब चीज़ों से बचना है कि आपको शब्द नहीं आ रहे, क्या बोला था ये नहीं समझ आ रहा, ये कब हुआ था, है ना, ये सब इसीलिए है that you too much involve in social media. तो प्लीज़ प्लीज़ डू दिस. जो लोग भी आपको पसंद है उनके साथ टाइम स्पेंड करिए, क्योंकि जब आप किसी के साथ अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं तो आपके अंदर भी अच्छे हॉर्मोन्स रिलीज होते हैं, that helps you, you know, dopamine, है ना, आपको हेल्प करते हैं अच्छा फील कराने के लिए। आपका ब्रेन भी रिलैक्स रहता है, रिलैक्स रहेगा तो ज़्यादा अडेप्टिव रहेगा चीज़ों को सीखने के। तीसरी बात है fit in some exercise a few times a week. अपने आप को फिट रखने की कोशिश करिए। तो आप बोलोगे कि भाई फिट रहना तो आपके फिजिकल बीइंग के लिए, नहीं, फिट रहने का मतलब, एक्सरसाइज करने का मतलब फिजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ भी है। अगर आप हर दिन सिर्फ 25 मिनट, 20 से 25 मिनट एक्सरसाइज करते हैं, वो भी अपने पसंद की, रनिंग करना पसंद है, साइकिलिंग करना पसंद है, फुटबॉल खेलना पसंद है, वॉलीबॉल खेलना पसंद है, क्रिकेट खेलना पसंद है, कोई भी फिजिकल एक्टिविटी, बैडमिंटन, डांस करना पसंद है, कुछ भी करिए बट करिए ज़रूर, क्योंकि आप उससे रिलैक्स रहेंगे। आपका जब बॉडी के साथ साथ आपका दिमाग भी ओपन होगा, ठीक है, आप ज़्यादा एक्टिव महसूस करेंगे। आप ज़्यादा एक्टिव महसूस करेंगे तो आप ज़्यादा प्रोडक्टिव बन पाएंगे। और अगर ब्रेन को भी और शार्प करना है, देखो फिजिकल बीइंग सही रहेगा तो मेंटल बीइंग भी सही रहेगा, ये मैंने अपनाई हुई चीज़ है। आप फटफट काम करने लगते हो, आपकी प्रोडक्टिविटी बहुत बढ़ने लगती है, तो आप खुश रहने लगते हो, दिमाग ज़्यादा चलने लगता है। बट अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ और एक्टिविटीज़ भी अपना सकते हो, कुछ माइंड गेम्स भी जो है वो आप खेल सकते हो। आजकल काफ़ी अच्छे कुछ गेम्स आ गए हैं, जैसे अगर मैं बात करूँ अपार्ट फ्रॉम स्मार्टफोन तो डेफिनेटली आप चेस खेल सकते हो, ठीक है, चेस खेलो, काफ़ी अच्छा होता है। सुडोकू खेलो, कि भाई कोई और नहीं है मैम चेस खेलने के लिए, सुडोकू खेल सकते हो। न्यूज़पेपर्स वगैरह में भी आता है, फ़ोन वगैरह में भी मिल जाता है। बाकी के लोगों के साथ कोई और अच्छे अच्छे गेम्स भी बहुत सारे आते हैं, ऐसे कुछ गेम्स खेलने में इन्वॉल्व हो जाओ, ठीक है। और आजकल आपको पता है आपके स्मार्टफोन्स में भी अगर थोड़ा टाइम बिताना है तो कुछ अच्छी वजह से भी बिता लो। ऐसे ऐसी एक्सरसाइज आती है जिसमें आपको you know words को कंप्लीट करना हो, उससे होगा क्या, आपकी वोकैबुलरी भी सुधर जाएगी। जब आप सुडोकू खेलते हैं वो किसी भी तरीके से होता है, जनरल नॉलेज के लिए भी हो सकता है, इंग्लिश के लिए भी हो सकता है, किसी भी चीज़ के लिए हो सकता है। This will help you in learning more. और मज़े के साथ भी खेल रहे हो तो वो भी आपकी बहुत हेल्प करता है बच्चों, ठीक है। तो आप ऐसी कोई एक्टिविटीज़ भी ज़रूर अपना सकते हैं। आप अपने स्मार्टफोन्स का भी अच्छा उपयोग कर सकते हैं। एक तो उसका टाइम ज़रूर लिमिट करिए, एंड एज I said कोई एक अच्छा गेम जो है आप उसमें से चुनिए और उसको खेलते रहिए। That will also help you, ठीक है। आप ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई भी कर पाएंगे अगर आपका दिमाग शांत रहेगा, आप ज़्यादा एक्टिव रहेंगे। हो सकता है जो पढ़ने में आपको पहले चार घंटे लग रहे हो वो दो ढाई घंटे में भी कंप्लीट हो जाए, क्योंकि आपको पता है आप पहले टाइम वेस्ट कर रहे थे अपना, क्योंकि इतने देर का था ही नहीं, पर आपका दिमाग उतना चल ही नहीं रहा था, आप एक बार में दो तीन जगह प्रेजेंट थे। ये थोड़ी कंज्यूम की इन्फॉर्मेशन, फिर ये सोचने में हाय इतना बाकी है, इतना बाकी है, या फिर ये चल रहा है वो चल रहा है। बट अगर दिमाग एक्टिव रहेगा कब, जब आप थोड़ा बहुत खेलते हैं, फिजिकल एक्सरसाइज करते हैं, थोड़ा खुश रहते हैं, अच्छे लोगों से बात करते हैं, तो आपका दिमाग उस टाइम वहीं चलेगा और आप ज़्यादा प्रोडक्टिवली पढ़ाई कर पाएंगे, ठीक है। फिर सुनिए, ईट ब्रेन बूस्टिंग फूड।
हम जितना भी जंक फूड खाते हैं ना, बहुत सारा जंक फूड का कल्चर है, एंड आई थिंक सब लोग गिल्टी हैं, खाते ही खाते हैं, बट डेफिनेटली उसका अमाउंट लिमिट कर सकते हैं बच्चों, क्योंकि जो आपका जंक फूड है बहुत हाई अमाउंट ऑफ शुगर होता है। आप इतने कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह देख लीजिए, उसमें बहुत हाई अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, ठीक है। उसके साथ साथ आपके ब्रेन के प्रोसेसिंग को ये बहुत ही डल बना देते हैं। जितना ज़्यादा जंक फूड खाते हो ना, उतना आपके ब्रेन की प्रोसेसिंग कम होनी शुरू हो जाती है, क्योंकि उसको डाइजेस्ट करने में बहुत ज़्यादा शक्ति चली जाती है आपकी बॉडी की, ठीक है। इतना कार्ब्स, कार्ब्स से क्या होता है, आपको इंस्टेंट एनर्जी मिलती है, उस टाइम तो एक्टिव हो, बट उसके बाद वो सिर्फ एडवर्स इफेक्ट दे के जाता है आपकी बॉडी पे। तो उसको बहुत ही लिमिट करना है। मैं नहीं बोल रही बिल्कुल मत खाओ, क्योंकि ये तो नाइंसाफ़ी हो जाएगी, बट मे बी लिमिट कर दो ना 15 दिन में एक बार जैसे। लेकिन ऐसे फूड आप ज़रूर अपना सकते हो। और लोग सिर्फ ख़राब गलत बोलते हैं, ये जो बोलते हैं कि हेल्दी फूड टेस्टी नहीं हो सकता, इट कैन बी टेस्टी. और कुछ हेल्दी आदतें अपनी लाइफ में अपनाओगे तो वो आपकी ब्रेन की पावर को बढ़ाने में भी मदद करेगा। जैसे आमंड्स, आप रात को 6-7 आमंड्स भिगो दो, सुबह उसको खाओ। मैंने किया है ये 3-4 महीने लगातार मैंने खाए हैं और मुझे इतना एक्टिव फील होने लगा था, चेहरे पे अलग सा ग्लो आ गया था, ठीक है। और मैं रात के 3 साढ़े तीन बजे तक भी पढ़ाई कर लेती थी। मेरे एग्ज़ाम्स थे मास्टर्स के और ऐसा मैं कर पाती थी बिना किसी ट्रबल के, वरना क्या होता है हालत ख़राब हो जाती है सुबह और अगला पूरा दिन ऐसे जाता है, पूरा नींद में, लेथार्जिक तरीके से, नो एनर्जी टाइप, ठीक है। वॉलनट खाओ, वॉलनट की तो शेप ही ब्रेन जैसी होती है, वो आपकी ब्रेन की शक्ति को बढ़ाने में मदद करता है, ठीक है। आपका स्टमक सही बहुत, आई मीन स्टमक सही रहना बहुत ज़रूरी है। तब आपका, अगर वो बोलते हैं ना पेट ठीक, शरीर ठीक, दिमाग ठीक, तो पपाया खाइए बहुत सारा, उसमें एंजाइम होता है पपाइन, तो उससे क्या होगा कि आप आ, का जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो अच्छा हो जाएगा, सारा रफेज वगैरह सब वो you know fibre सबसे ज़्यादा कैरी करता है, क्लीन आउट हो जाएगा आपका stomach, which is also very important, है ना। ट्रॉपिकल फ्रूट्स खाइए, गर्मी है, मैंगोज, गुआवास, ऑरेंज, ये सब खाइए। One apple a day keeps the doctor away, हर दिन एक सेब खाइए। तो अडेप्ट करिए कि मुझे हर दिन एक फ्रूट तो खाना ही खाना है, एंड कम विद वैरायटी। भाई बोर हो जाते हो, 2 दिन एप्पल खा लिया, ठीक है, अगले 2 दिन ऑरेंज खा लिया, अगले 2 दिन अनार खा लिया, ठीक है। तो ऐसे हेल्दी हैबिट्स ज़रूर अपनाइए। कर्ड खाइए, उसमें क्या होता है लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया, जब आप खाएंगे आपका स्टमक सही रहेगा। अगर शरीर सही है तो दिमाग भी ज़्यादा अच्छे से काम करेगा, है ना। तो ऐसी आदतों को ज़रूर अपनाइए, क्योंकि ये आपको फिट रखने में मेंटली और फिज़िकली दोनों बहुत मददगार हैं। और जितना आप फिट फील करेंगे उतना आप अच्छा, you know, ज़्यादा डिसाइसिव बन पाएंगे, उतनी आपकी Concentration पावर बढ़ पाएगी, उतना आप जल्दी डिसीजन ले पाएंगे, उतना आप you know काबिल बन पाएंगे, क्योंकि आपका दिमाग चलता है, आप सोच लेंगे लाइफ में क्या-क्या और आप कर सकते हो। तो ये ज़रूरी है, है ना, ज़रूरी है ना। तो आई होप आपको जो भी मैं बोल रही हूँ वो समझ आ रहा है।
एंड इसको बहुत कम लोग इंपॉर्टेंस देते हैं, है ना। बहुत सारे लोग ऐसी बातें भी करते हैं, बकवास है सब, दो घंटा भी सो लो ना काफ़ी होता है, human brain के लिए दो घंटा सो लो काफ़ी होता है। ऐसा नहीं है स्टूडेंट्स, आपका पूरा का पूरा दिन you know बहुत काम के थ्रू, मेंटल प्रेशर के थ्रू, फिजिकल वर्क के थ्रू गुजरा है, तो आपको एक प्रॉपर नींद लेनी भी काफ़ी ज़रूरी हो जाती है कि रिलैक्स मिले आपकी बॉडी को, ठीक है। तो आप कोशिश करिए सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लीजिए। पर मान लीजिए आपका कोई दिन सुपर हेक्टिक हो, सुपर हेक्टिक हो, तो क्या करें? अगर आपका दिन सुपर हेक्टिक हो ना, तो पावर नैप ले लीजिए बीच में। कई बार कुछ ऐसे भी दिन होते हैं, जैसे मैं अपनी बात करूं, मान लो दिन में सात आठ क्लास है, ठीक है, काफ़ी बिजी है, बट तीन चार क्लास के बाद ना शक्ल ही ऐसी हो गई, थोड़ा थकान सी हो गई, तो I use to do that too. एक बीस मिनट का, पच्चीस मिनट, बीस मिनट का मैक्सिमम होता था वैसे मेरा, तो आप बीस से तीस मिनट देख सकते हैं, एक पावर नैप ले लीजिए। उससे क्या होगा ना, आप फिर से रिलैक्स फील करेंगे, आपके एनर्जी लेवल्स बढ़ जाएंगे, अब आपकी Concentration ज़्यादा अच्छी होगी काम को करने की, ठीक है। So make sure you do that कि न-, रात में तो अच्छे से सोना ही सोना है, क्योंकि अगर आप ढंग से नहीं सोते हो या ओवर स्लीप कर लेते हो, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि तुम दस बारह घंटे सो लिए और पूरा दिन ही नींद ही नींद आ रही होती है, है ना। तो ओवर स्लीप करने से भी और लैक ऑफ स्लीप करने से, दोनों से आपको ऐसे इनएक्टिविटी और इम्प्रॉपर फोकस लगता है कि पूरा दिन फोकस ही हिला हुआ है, समझ ही नहीं आ रहा है क्या करें क्या नहीं करें, हम्म, एक चीज़ में ध्यान ही नहीं लग रहा है। तो नींद बहुत ज़रूरी है आपके मेंटल हेल्थ के लिए भी, ठीक है। और जब भी हेक्टिक डे हो, रिमेंबर पावर नैप लेना, आपकी एनर्जी बूस्ट हो जाएगी, आप ज़्यादा अच्छे से फोकस कर पाएंगे। और ये कहीं कहीं नहीं बातें, ये अपनाई हुई बातें हैं, ये अप्लाई की हुई बातें। तो अगर आपको इसको अपनाएंगे तो आपको भी बहुत सारा फ़ायदा मिलेगा स्टूडेंट्स, ठीक है। तो आप मुझे बताइए आज के आज इनमें से कौन-कौन सी हैबिट्स तो बस आप अभी से अपनाने वाले, और कौन सी मैम हाँ कल करे सो आज कर, आज करे सो अब तो है ही, बट हाँ वील मेक श्योर धीरे धीरे हम अपनी लाइफ में इन सारी चीज़ों को इन्वॉल्व कर लें, क्योंकि बहुत ज़रूरी है बच्चों। मीनवाइल कोई सवाल हो, पर्सनल लेवल पे कनेक्ट करना हो, ये मेरा इंस्टा हैंडल है Anubha underscore A G underscore, आप मुझसे कनेक्ट करिए। सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, it will really really important, क्योंकि बाकी बच्चों को भी you know ये वीडियो पास होगा। अपने दोस्तों के साथ, लोगों के साथ शेयर कर दीजिए जो चाहते हो आप कि उनका भी भला हो जाए, ठीक है। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलूंगी बहुत जल्दी बहुत सारे ऐसे अच्छे अच्छे सेशंस के साथ। तब तक के लिए students bye bye, see you, hasta la vista, and please take care of yourself, अपनी फिजिकल हेल्थ का भी और अपनी मेंटल हेल्थ का भी, क्योंकि दोनों प्रायोरिटी है, ठीक है। सी या।